जिस तरीके से कोरोना काल में खास करके अगर हम बात करें तो भोजपुरी इंडस्ट्री और बॉलीवुड इंडस्ट्री में इस प्रकार की दुखद खबरें आई है जिसमें हमारे देश ने बड़े-बड़े शख्सियतों को खो दिया है। जी हाँ, लॉकडाउन के दौरान अगर हम भोजपुरी इंडस्ट्री की बात करें तो भोजपुरी के जाने माने म्यूज़िक डायरेक्टर धनंजय मिश्रा का निधन हो गया था, जिसके बाद से भोजपुरी इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा गमगीन माहौल हो गया था। इसके बाद से जैसे ही लॉकडाउन का मामला ख़त्म हुआ तो khesarilalyadav यानी कि भोजपुरी के superstar khesarilalyadav बिहार पहुंच गए और उनके तेरहवें में शामिल होकर धनंजय मिश्रा को श्रद्धांजलि अर्पित की तथा उनके परिवारजनों के साथ उनसे मुलाकात की। जिसके बाद फिर उसके बाद जैसे बिहार में khesarilalyadav थे ही, उसके बाद से सुशांत सिंह का एक मामला सामने आ गया। सुशांत सिंह का मामला सामने आने के बाद पूरा देश जो है, पूरा बॉलीवुड जो है और ज़्यादा गमगीन हो गया, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत ने चौंतीस साल की उम्र में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी। और ख़ास करके सुशांत सिंह राजपूत बिहार से आते हैं तो बिहार में काफ़ी ज़्यादा कोहराम मच गया। और भोजपुरी के superstar khesarilalyadav बिहार में ही थे तो सुशांत सिंह राजपूत के घर पहुंच गए और उनके पिता और चचेरे भाई से मुलाकात की, जिनके बाद उनके परिवार के प्रति संवेदनाएं व्यक्त की। उन्होंने एक तस्वीर पोस्ट करते हुए लिखा था कि सुशांत सिंह राजपूत जी के परिवार से मिलकर उनके दुख में शामिल हुआ, भगवान सुशांत जी के आत्मा को शांति प्रदान कर दे। जैसे ही घटना ये हुई उसके बाद से चीन यानी कि चीन इंडिया बॉर्डर पर भी कहीं ना कहीं दोनों देश के बीच में फाइट हो गई थी, जिसके बाद से हमारे देश के कई जवान शहीद हो गए थे। अगर हम बात करें तो बिहार बटालियन के लगभग पाँच जवान शहीद हुए थे और उसी शहीद जवानों में से एक नाम आता है बिहटा सिकरिया में जवान शहीद सुनील जी के बारे में। इसके बाद जब khesarilalyadav को पता चला कि हमारे बिहार के एक जवाज जवान जो है इंडिया के और चाइना के बॉर्डर पे उसका निधन हो गया है, उसके बाद से khesarilalyadav ने वहां पहुंचकर उनके जो मालार्पण होता है उसके ऊपर श्रद्धांजलि अर्पित की। इसके बाद उनके परिजनों से मुलाकात किया और उन्होंने फेसबुक पर एक पोस्ट शेयर किया और पोस्ट शेयर करते हुए khesarilalyadav ने लिखा है कि आज बिहटा सिकरिया में जाबान शहीद सिपाही सुनील जी के परिजनों से मिला और सुनील जी को सच्चे दिल से श्रद्धांजलि सुमन अर्पित किया और उनके परिजनों को इस दुख की घड़ी में हिम्मत से रहने का निवेदन किया और इस परिवार के ज़रूरत के क्षणों में आजीवन खड़ा रहूँगा। जिस तरीके से हमारे देश में ऐसी घटनाएं घटित हो रही है, इसके बावजूद हमारे भोजपुरी के superstar khesarilalyadav सभी के दुखों में सम्मिलित होकर कहीं ना कहीं उनका ढाढ़स बढ़ा रहे हैं तथा परिवारजनों से मिलकर उनके प्रति संवेदनाएं व्यक्त कर रहे हैं। कहीं ये संदेश देता है कि खेसारी का जो दिल है वो कहीं एक नेक इंसान है और ऐसे दुख में शामिल होकर लोगों को प्रेरणा देना, लोगों को कहीं ना कहीं ये एक तरीके का अगर हम दिए तो ढाढ़स प्रदान करना, ये वाकई काबिल तारीफ है। न्यूज़ रूम से Bhojpuri Rimjhim की रिपोर्ट।